क्या हाल है दोस्तों? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज की कहानी बहुत ही खास होने वाली है। चलो तो शुरू करते हैं। आज मैंने उर्शद के कहने पर काले रंग का सूट पहना था, जिसमें मेरा गोरा रंग नुमायां हो रहा था। उसका कहना था कि जब तक अपनी मर्दाना वजाहत नहीं दिखाओगे, तब तक बेगम साहबा तुम्हारी तरफ कैसे मुतवज्जह होंगी। मैं दिल ही दिल में डर रहा था कि न जाने आगे क्या होने वाला है। मेरी हालत देखकर इर्शद हंस पड़ा था। फिर कहने लगा कि मर्द बनो, तुम तो ऐसे घबरा रहे हो जैसे न जाने क्या हो गया है। ये क्या तुम लड़कियों की तरह शर्मा रहे हो। उसकी बात सुनकर मैं सर झुकाकर रह गया। उसे कहने लगा कि ये सब कुछ मेरे लिए नया तजर्बा है, मैंने आज तक ऐसा कुछ भी नहीं किया, उसलिए मुझे घबराहट हो रही है। तो वो कहने लगा कि कुछ भी नहीं होता, सब ठीक हो जाएगा। उसने मुझे बहुत सारी टिप्स दी थीं जिन्हें मैंने ज़िहन नशीन कर लिया था। और ऐसा ही हुआ था जैसा मुझे अरशद ने कहा था। जैसे ही मैं काम के बहाने बेगम साहबा के सामने गया तो वो मुझे देखकर हैरसन रह गई थी। वो पलकें झपकना भूल गई थीं। इस वक्त वहां पर अरशद भी मौजूद था, मगर बेगम साहबा ने उस वक्त उसे साफ नज़रअंदाज कर दिया था। अब उनकी तवज्जो का मरकज़ मेरी ज़ात थी और फिर मैं वहां से काम करने के लिए बावर्ची खाने में आ गया था। थोड़ी देर के बाद बेगम साहबा भी बावर्ची खाने में आ गई और मेरे इंतहाई करीब खड़े होकर वो एक नई डिश बनाने के लिए मुझे हदायत देने लगी थीं। उनके वजूद से भीनी भीनी खुशबू उठ रही थी। उन्होंने मशहूर कुन परफ्यूम लगाया हुआ था और ये खुशबू सांसों के ज़रिए मेरे दिल में उतरती जा रही थी। एक नज़र मैंने उनके सर पर डाली तो मेरा दिल अलग धड़कने लगा था, क्योंकि वो अभी भी बहुत हसीन थीं और इस उम्र में भी वो बहुत जवान दिख रही थी। उन्होंने भी मेरी तवज्जो अपनी जानिब मरकूज़ देखी तो मुस्कुराते वहां से चले गई थीं। रात को जब मैं अपने क्वार्टर में था तो उसी बारे में ये सोच रहा था। आज उर्शद छुट्टी लेकर अपने घर गया हुआ था और जाते जाते वो मुझे आंख मारकर कहने लगा कि आज मैं अपना काम तुम्हें सौंप कर जा रहा हूँ, उस काम को अच्छे से करना। उसकी बात सुनकर मैं हैरान सा हो गया था। उस वक्त मैं सोने की तैयारी कर रहा था जब मुलाजमा ने मुझे इतला दी कि बेगम साहबा मुझे बुला रही हैं। ये बात कहते हुए मुलाजमों मुझे मानी खीज नज़रों से देखने लगी थी और मैं कुदरे बौखला गया था। मुझे अंदाज़ा हो गया था कि बेगम साहबा रात के इस पहर मुझे अपने कमरे में क्यों बुला रही हैं। तभी मैंने अपना हाल दुरुस्त किया और जब उनके कमरे में गया तो वो इस वक्त बारीक से ड्रेस में मलबूस थीं जिसमें से उनका जिस्म नुमायां हो रहा था। वो इस वक्त खुलेआम दावत नज़ारा दे रही थी। मैं जान गया था कि उन्होंने मुझे क्यों बुलाया है, मगर उसके बावजूद भी मैं खामोशी से सर झुकाकर खड़ा हो गया था। जब तक वो अपने मुंह से उस बात का इकरार न कर लेती हैं, मैं खुद से कुछ कहना नहीं चाहता था। वो फिर मेरे इंतहाई करीब आकर बोलें कि तुम्हें मैं बीस हज़ार की रकम अदा करूंगी अगर तुम मेरा ये काम कर दोगे। कौन सा काम? मैं बीस हज़ार की रकम सुनकर मेरे मन में लालच पैदा हो गया था। मैंने सिर उठाकर उनकी तरफ सवालिया नज़रों से देखा।
और फिर जो काम उन्होंने मुझे बताया, उसे सुनकर मैं एक बार पूरे वजूद। प्यारे दोस्तों, अगर आप ये कहानी मज़ीद आगे सुनना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।